दोस्तों, यूट्यूब पर बड़ी बड़ी खबरें छपा करती हैं कि भारत ने फलाने ढिमकाने देश को लड़ाकू विमान, लड़ाकू हेलीकॉप्टर एक्सपोर्ट कर दिए, लेकिन फिर कुछ दिनों बाद पता लगता है कि खोदा पहाड़ निकली चुहिया, डील हमारे हाथ से निकल गई। मलेशिया का केस आपको याद होगा, वहां कोरिया के सामने हम हार गए, जबकि हमने मलेशिया को बेस्ट डील ऑफर करी थी, उसके बावजूद हम हार गए। यही हाल हमारा नाइजीरिया और अर्जेंटीना में ना हो, ये सुनिश्चित करना बेहद जरूरी है, वो भी समय से पहले। तो दोस्तों आप स्वयं देख लीजिए, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का कहना है कि भाई साहब कमी हमारे प्रोडक्ट में नहीं है, बल्कि हमारी अप्रोच में है। दोस्तों आप स्वयं देख लीजिए, आज तक हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के पास एक्सपोर्ट के लिए अलग से डिपार्टमेंट नहीं था, अधिकारी नहीं थे। जो डिपार्टमेंट HAL का नॉर्मल ऑपरेशन देखता था, नॉर्मल मार्केटिंग की एक्टिविटी हैंडल करता था, उन्हीं को जिम्मा दे रखा था कि भैया विदेशों को भी हथियार भेजो। स्वाभाविक है दोस्तों, अगर आपके पास अधिकारी नहीं है, मैनेजमेंट नहीं है, अच्छी टीम नहीं है, तो आप कैसे बेच लोगे प्रोडक्ट। अब ये जो समस्या है ये मूलभूत है, लेकिन उसे अब सॉल्व कर लिया गया है। HAL अपने शीर्षस्थ लेवल पर, चीफ एग्जीक्यूटिव के लेवल पर एक नया अधिकारी नियुक्त कर रहे हैं, जिसका सिर्फ एक काम होगा कि एक्सपोर्ट को मॉनिटर करना और बढ़ाना। ये जो नया अधिकारी होगा वो सीधा chairman को रिपोर्ट करेगा। मतलब स्वाभाविक है, इस अधिकारी के आते ही एक्सपोर्ट के लिए पूरा डिपार्टमेंट आकार ले लेगा। प्रोडक्ट अच्छे हैं, टीम आ गई बेचने वाली, तो प्रोडक्ट पक्के से बिकेंगे। और दोस्तों इसी तरह का जो ऑर्गेनाइजेशनल चेंज है उसकी चर्चा हमने करी थी एक साल पहले ओएनजीसी के केस में। उसके शेयर में भाई साहब 50 से 60 फीसदी का उछाल आ चुका है। वैसे ही अगर इस नए ऑर्गेनाइजेशन के चलते हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स को जिस दिन बड़ी विदेशी डील मिल गई, उसके पहले ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का शेयर भाई साहब डबल-ट्रिपल हो जाए तो भाई साहब आप अचरज मत कीजिएगा। हमारा पॉइंट सिर्फ यह है कि HAL यहां पर उदाहरण है। ठीक इसी प्रकार से अगर कोई कंपनी आपको दिखती है कि वो सही कदम उठा रही है, रणनीति में सुधार कर रही है, उनका भविष्य सुधर सकता है, तो आप उनमें निवेश के मौके तलाशिए। हर गिरावट फिर आपके लिए खरीदारी का मौका बन जाएगा। और हाँ दोस्तों, Modi जी की मेहनत का परिणाम आप देख सकते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के शेयर के चार्ट में। पिछले पांच सालों में इसका शेयर चार गुना हो गया है और ये केवल शुरुआत है। इसी तरीके से डिफेंस सेक्टर में ताबड़तोड़ मुनाफा बनता रहेगा, क्योंकि अब फोकस एक्सपोर्ट पर भी बनी हुई है। इसलिए डिफेंस सेक्टर में निवेश के मौके पकड़ने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।